Hello friends, government job genuine notification channel पर आपका स्वागत है। आज हम जानेंगे BPA course के बारे में। BPA means bachelor of performing arts. तो अगर आप कला के क्षेत्र में जाना चाहते हैं, कला के क्षेत्र में आप अपना करियर बनाना चाहते हैं, BPA course आप कर सकते हैं। इस video में हम जानेंगे bpa course kya hai, इसके लिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या रहता है, फीस क्या रहती है, एडमिशन प्रोसेस क्या रहती है, जॉब अपॉर्चुनिटीज़ क्या हैं, सैलरी क्या रहेगी, टॉप इंस्टीट्यूट कौन-कौन से रहेंगे एंड साथ ही हायर एजुकेशन, आप BPA course करने के बाद क्या हायर एजुकेशन ले सकते हैं। सो ये सारे पॉइंट हम इस video में डिस्कस करेंगे। अगर आप BPA course करना चाहते हैं या इससे जुड़ी हुई जानकारी चाहते हैं, video को एंड तक पूरा देखिएगा। वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप channel पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं, channel को subscribe कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए। बेल आइकन को प्रेस करने से आपको notification टाइम से मिलेगा जब भी मैं कोई न्यू वीडियो अपलोड करूंगी। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। BPA course kya hai? BPA means full form bachelor of performing arts and ये जो कोर्स है वो थ्री इयर्स का अंडर ग्रेजुएट कोर्स है। तीन से चार साल का ये कोर्स रहता है। एंड अगर हम बात करें इसमें आपको क्या पढ़ाया जाता है तो डांस, म्यूजिक एंड ड्रामा, ये आर्ट्स से है। अगर आप आ, कला के क्षेत्र में जाना चाहते हैं, डांस में, म्यूजिक में या ड्रामा में आपका इंटरेस्ट है, आप इस फील्ड में आगे जाकर अपना करियर बनाना चाहते हैं तो आप BPA बैचलर ये डिग्री है, कोर्स है, आप ये कोर्स कर सकते हैं। अब हम देखेंगे इसमें स्पेशलाइजेशंस कौन-कौन से हैं अगर आप करना चाहते हैं तो। जिसका इंटरेस्ट है डांस में, आप डांस में अगर इंटरेस्ट रखते हैं और डांस फील्ड में जाना चाहते हैं तो इसमें आप कथक, भरतनाट्यम सीख सकते हैं। साथ ही आप सितार, फ्लूट या गिटार जो इंस्ट्रूमेंट होते हैं, अगर आप इसमें इंटरेस्ट रखते हैं तो आप ये कर सकते हैं। और कंप्यूटर ग्राफिक्स या तबला, सो ये आपके चॉइस पर डिपेंड करेगा, आप जिसमें भी स्पेशलाइजेशन करना चाहते हैं आप उसे कर सकते हैं। इसके लिए कई स्टूडेंट हैं जो कमेंट करते हैं, जो पूछते हैं कि अगर हम म्यूजिक फील्ड में जाना चाहते हैं या क्लास डांस टीचर अगर हम बनना चाहते हैं तो हम कौन से कोर्स कर सकते हैं। तो इसके अलावा और भी कोर्सेज हैं वो भी कर सकते हैं, लेकिन BPA भी एक कोर्स है जिसको करने के बाद आप इस फील्ड में अपना आगे करियर बना सकते हैं। नेक्स्ट हम जानेंगे इसमें एलिजिबिलिटी क्या रहती है। BPA course करने के लिए आपका ट्वेल्थ पास होना ज़रूरी है। किसी भी स्ट्रीम से आपने अपना ट्वेल्थ कंप्लीट कर लिया है, साइंस से, कॉमर्स से या फिर आर्ट्स से, किसी भी सब्जेक्ट से आपने ट्वेल्थ कंप्लीट कर लिया और उसके बाद आपको लगता है कि आप कला के क्षेत्र में जाना चाहते हैं, डांस, म्यूजिक या ड्रामा में, तब आप BPA course कर सकते हैं। अगर हम परसेंटेज की बात करें तो वैसे तो परसेंटेज रिक्वायर्ड नहीं रहती है, लेकिन कभी-कभी ऐसा होता है जो एंट्रेंस एग्जाम वगैरह रहते हैं या कुछ यूनिवर्सिटीज़ हैं जो परसेंटेज रिक्वायर्ड करती हैं, तो मिनिमम आपका जो परसेंटेज रहता है वो फिफ्टी, फोर्टी फाइव या फिफ्टी टू सिक्सटी परसेंट रहता है, रिक्वायर्ड रहता है। अब हम बात करेंगे फ़ीस की, तो यहाँ पर मैं आपको एक्यूरेट फ़ीस तो नहीं बता पाऊंगी, एक एवरेज लेकर चलते हैं। पूरा आपका जो कोर्स रहता है वो आपका कंप्लीट हो जाता है पैंतीस हज़ार से लेकर के डेढ़ लाख या दो लाख तक। ये कॉलेज पर डिपेंड करेगा, यूनिवर्सिटी पर डिपेंड करेगा, आप किस यूनिवर्सिटी से कर रहे हैं, किस स्टेट से कर रहे हैं, गवर्नमेंट है, प्राइवेट है, इसलिए एक एवरेज लेकर चल रहे हैं और पैंतीस हज़ार से लेकर के दो लाख तक में आपका ये कोर्स कंप्लीट हो जाता है। ठीक है, अब हम बात करेंगे एडमिशन प्रोसेस की।
BPA course में जो एडमिशन प्रोसेस है वो मेरिट बेस यानी ट्वेल्थ में आपका जो परसेंटेज रहता है उसके बेस पर भी मेरिट तैयार की जाती है और आपको एडमिशन दिया जाता है। साथ ही एंट्रेंस एग्जाम भी होता है। तो कुछ जो बड़ी यूनिवर्सिटीज़ हैं, टॉप यूनिवर्सिटीज़ हैं, वहाँ पर आपको एंट्रेंस एग्जाम देना पड़ सकता है और वैसे जो भी आपके नज़दीक यूनिवर्सिटी है आप उससे भी क्लियर कर सकते हैं। वहाँ पर आपका हो सकता है ट्वेल्थ के बेस पर मेरिट के तैयार करके आपको एडमिशन दे दें। हम यहाँ पर जानेंगे टॉप एंट्रेंस एग्जाम कौन-कौन से हैं। तो अगर आप दिल्ली यूनिवर्सिटी से करना चाहते हैं तो D U E T entrance exam है, दिल्ली यूनिवर्सिटी एंट्रेंस टेस्ट, ये आपको देना होगा। नेक्स्ट है L P U N E S T, lovely professional university है, अगर आप यहाँ से करते हैं तब आपको ये एंट्रेंस एग्जाम देना होगा। एंड नेक्स्ट है B H U U E T, ये बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी से अगर आप बी एच यू से अगर आप करना चाहते हैं तब आपको ये एंट्रेंस एग्जाम देना होगा। So Delhi university, lovely professional university या बनारस यूनिवर्सिटी से जो एंट्रेंस एग्जाम होते हैं उनके नाम मैंने आपको यहाँ पर बताए हैं। अब हम आगे जानेंगे टॉप यूनिवर्सिटीज़ या इंस्टीट्यूट कौन-कौन से हैं जहाँ से आप ये कोर्स कर सकते हैं। तो यहाँ पर जो टॉप में आपका नेम बताऊंगी, लेकिन आपके नज़दीक जो भी पड़ता है, आपको जो भी सूटेबल रहता है आप उससे कर सकते हैं। फर्स्ट में यहाँ पर रहेगा lovely professional university Jalandhar, Banaras Hindu university B H U Varanasi, national school of drama new Delhi, Savitribai Phule Pune university and Mumbai university. So ये कुछ टॉप यूनिवर्सिटीज़ हैं जहाँ से आप कोर्स कर सकते हैं या स्टूडेंट करना पसंद करते हैं। लेकिन फिर भी आपके नज़दीकी जो भी पड़ता है, आपको जो भी सूटेबल रहता है फीस के अकॉर्डिंगली, तब आप वहाँ से भी ये कोर्स कर सकते हैं। अब हम जानेंगे जॉब प्रोफाइल्स के बारे में। BPA course करने के बाद आप किस तरह से जॉब ले सकते हैं। तो BPA course करने के बाद आप actor, screen writer, choreographer, dance teacher, arts administrator, musician या थिएटर डायरेक्टर आप बन सकते हैं। ये एक अलग क्षेत्र है, कला का क्षेत्र है, तो आप इसी फील्ड में अपना करियर बनाएंगे। जिससे भी आपने स्पेशलाइजेशन लिया हुआ है उस फील्ड में आप आगे जाएंगे। साथ ही जो टीचर की वैकेंसीज निकलती हैं आप उसके लिए भी अप्लाई कर सकते हैं, या म्यूजिक टीचर की जो वैकेंसीज आती हैं गवर्नमेंट में भी आती हैं, वहाँ से भी अप्लाई कर सकते हैं। सो, ये एक अलग फील्ड है, अगर आप इसमें इंटरेस्ट रखते हैं तभी आप BPA course करें, ठीक है। अब हम बात करेंगे सैलरी की। सैलरी इसमें क्या रहती है, तो ये एक तो आप अपना खुद का भी खोल सकते हैं, जैसे आप कोचिंग क्लासेस स्टार्ट कर सकते हैं, तो उस टाइप में ये अलग पड़ता है। अगर हम सैलरी की बात करें तो इसमें तीन लाख से छः लाख ईयरली मैं आपको यहाँ पर बता रही हूँ आप अर्न कर सकते हैं, ठीक है। ये इंडस्ट्री पर भी डिपेंड करेगा या फिर आप सरकारी जॉब ले रहे हैं इस पर भी डिपेंड करेगा, या आप अपना खुद का कोचिंग क्लासेस ले रहे हैं, ठीक है। अब हम बात करेंगे हायर एजुकेशन की। BPA course करने के बाद क्या हायर एजुकेशन आप इसमें आगे ले सकते हैं। तो BPA course करने के बाद आप मास्टर ऑफ परफॉर्मिंग आर्ट्स कर सकते हैं। इसके बाद आप इसमें आगे अगर पीएचडी भी करना चाहते हैं तो पीएचडी भी कर सकते हैं। साथ ही अगर आप एमए करना चाहते हैं एमए कर सकते हैं। जिससे भी आपने स्पेशलाइजेशन लिया हुआ है, जिसमें भी किया हुआ है, उसी से रिलेटेड आप आगे मास्टर डिग्री में भी आप आगे जा सकते हैं या पीएचडी आप उसमें कर सकते हैं।
सो Friends, ये थी जानकारी BPA course bachelor of performing arts के बारे में। I hope आपको ये video helpful रहा हो या पसंद आया हो, या BPA course से रिलेटेड जो भी आप जानकारी चाहते थे अगर आपको इस video से मिलती है तो video को लाइक कर लीजिएगा। Video को लाइक करने के साथ बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलेगा। बेल आइकन को प्रेस करने से आपको notification मिलेगा जब भी मैं कोई न्यू video अपलोड करूंगी। साथ ही अगर आप किसी अदर सब्जेक्ट कोर्स या जॉब के बारे में जानकारी चाहते हैं कमेंट जरूर कर दीजिएगा। मैं कोशिश करूंगी जल्द से जल्द video अपलोड करने का। Thank you.